आपका स्वागत है apnastudylecture यूट्यूब चैनल में। दोस्तों आज बात करेंगे एसएससी सीजीएल का tier-1 का एग्जाम जो कि इसी महीने मार्च महीने में कंप्लीट हुआ है, तो उसका ऑफिशियली पेपर सेट जैसा कि आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा होगा। ये एग्जाम हुआ था तीन तीन दो हज़ार बीस फर्स्ट शिफ्ट में कंडक्ट कराया गया था। ठीक है, तो इसके पहले हमने दो पार्ट अपलोड कर दिए हैं सीजीएल का एग्जाम जो कराया गया था, तो उसको आप apnastudylecture यूट्यूब चैनल के प्लेलिस्ट में जाकर उन पार्टों को जरूर देख लें। और दोस्तों इस वीडियो को लास्ट तक देखिएगा। जो दोस्त चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करेंगे, बेल आइकन को जरूर प्रेस करेंगे, जिससे मैं कोई भी वीडियो अपलोड करूं तो सबसे पहले आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचे। और इसकी पीडीएफ भी आप डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर सकते हैं। तो आइए वीडियो को शुरू करते हैं। और वीडियो शुरू करने से पहले आपसे निवेदन है कि वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक भी करें। ठीक है, तो आप पेन कॉपी लेकर मेरे साथ इन सभी प्रश्नों को हल करें ताकि आपको अपनी कमी पता चले और आने वाले एग्जाम में आप अपने आप को तैयार कर सकें। ठीक है, तो जैसा कि आपको स्क्रीन पर दिख रहा होगा क्वेश्चन, यदि एक्स वाई जेड तीन ऐसे पूर्णांक हैं, एक्स और वाई बराबर एट दिया है, वाई और जेड बराबर तेरह दिया हुआ है और जेड प्लस एक्स बराबर यहाँ पे सत्रह दिया हुआ है। देखिए तो एक्स प्लस वाई बराबर यहाँ पे कितना दिया हुआ है, एट दिया हुआ है, और वाई प्लस जेड बराबर दिया हुआ है यहाँ पे तेरह दिया हुआ है, और जेड प्लस कितना एक्स बराबर दिया हुआ है यहाँ पे सत्रह। तो यहाँ पे पूछा गया है एक्स स्क्वायर और वाई जेड की वैल्यू यहाँ पे पूछी गई है। तो एक्स और वाई की वैल्यू, जेड की वैल्यू अगर हम सेपरेट अलग अलग निकाल लें तो ये मान हम निकाल सकते हैं। तो देखिए अगर इसको हम जोड़ते हैं तो ये हो जाएगा टू में x plus Y plus Z बराबर हो जाएगा, ये हो जाएगा सात तीन दस आठ अठारह और ये हो जाएगा तीन, अर्थात थर्टी एट हो जाएगा। यहाँ पे एक्स वाई जेड की वैल्यू अलग अगर यहाँ पे दो से भाग कर देंगे तो कितनी आ जाएगी, उन्नीस आ जाएगी। ठीक है, अब यहाँ हमें क्या चाहिए, एक्स की वैल्यू चाहिए और वाई और जेड की अलग अलग चाहिए। तो वाई और जेड की वैल्यू यहाँ पे कितनी दी है, तेरह दी हुई है। अगर उन्नीस में हम तेरह यहाँ पे माइनस करते हैं तो ये एक्स की वैल्यू कितनी आ जाएगी, एक्स की वैल्यू यहाँ पे छः आ जाएगी। वहीं अगर जेड और एक्स की वैल्यू अगर हम माइनस करेंगे तो वाई की वैल्यू आ जाएगी, वाई की वैल्यू कितनी आ जाएगी, यहाँ पे अगर माइनस करेंगे उन्नीस में सत्रह तो दो हो जाएगा। वहीं अगर और जेड की चाहिए तो एक्स और वाई का यहाँ पे हम माइनस करेंगे तो जेड की वैल्यू कितनी आ जाएगी, यहाँ पे ग्यारह आ जाएगी। ये बात आपको समझ में आई होगी। अब यहाँ पे एक्स स्क्वायर और वाई बटे वाई जेड की वैल्यू यहाँ पे चाहिए। ठीक है, तो ये क्या करेंगे, यहाँ पे हम इसको क्या करेंगे, माइनस हम रख देते हैं वैल्यू, तो हो जाएगा थर्टी सिक्स अपान कितना हो जाएगा, टू इंटू कितना हो जाएगा ग्यारह, तो अगर दो से काट देंगे तो ये हो जाएगा अट्ठारह बटे ग्यारह। तो ये सिंपल सा क्वेश्चन था, इसको आप आसानी से हल कर सकते थे। ठीक है, इससे पहले हमने जो वीडियो अपलोड करी है तो आप apnastudylecture जाके उन पार्टों को जरूर देखें, प्लेलिस्ट में है तो उन पार्टों को आप देख लें, ताकि आने वाला जो सीजीएल का एग्जाम हो, जो कि कोरोना वायरस की वजह से पोस्टपोन्ड हो गया है, तो एग्जाम जब होगा तो आपको बेनिफिट मिलेगी। तो आप अपनी तैयारी करते रहिए और कोरोना वायरस से बचने के लिए आप अपने घरों में रहें और घर में रह के अच्छे से पढ़ाई करें। ठीक है, तो आशा करते हैं ये आप करते होंगे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, त्रिभुज एबीसी का क्षेत्रफल दिया हुआ है यहाँ पे चौवालीस सेंटीमीटर स्क्वायर। यदि डी और बीसी का मध्य, देखिए एक त्रिभुज दिया हुआ है, एक त्रिभुज एबीसीडी है, ये ए है, ये बी है और ये सी है, ठीक है। अब कह रहा है कि बीसी का मध्य बिंदु, देखिए इसका मध्य बिंदु डी दिया हुआ है और ए बी का मध्य बिंदु ई दिया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे क्या करेंगे, इनका मध्य बिंदु दिया हुआ है, तो अब कह रहा है कि ये वैल्यू पूछी गई है बी, ये बी डी ई, ई का क्षेत्रफल जो कि पूछा गया है, ठीक है। तो एक थ्योरम होती है, क्या होती है, थेल्स थ्योरम की तरह, थेल्स थ्योरम ही कह सकते हैं, क्योंकि इसका ये मिड पॉइंट जो होता है, ये मिड पॉइंट अगर त्रिभुज पूरा है, ये मिड पॉइंट है डी और कोई भी ई है, तो इसका रेशियो जो होता है एक अनुपात और तीन के रेशियो में होता है। तो पूरा अनुपात कितना हो जाता है, एक और चार अनुपात हो जाता है, ठीक है। पूरे क्षेत्रफल अगर हम देखें तो चार अनुपात हो जाता है। अगर ये तीन है, ये एक है, तो पूरे त्रिभुज का क्षेत्रफल क्या अनुपात हो जाता है, चार एक बटे चार, ठीक है, एक बटे चार ए बी सी का अनुपात होता है। तो ए बी सी एक अनुपात बराबर ये जो है बी डी बराबर एक बटे चार होता है, ठीक है। पूरा अनुपात कितना हो जाता है, ये एक होता है और ये चार, तो चार अनुपात की वैल्यू यहाँ पे दी हुई है चौवालीस, ठीक है। चार अनुपात की कितनी दी हुई है, चौवालीस, तो एक अनुपात कितना आ जाएगा, ग्यारह आ जाएगा। तो ये क्या हो जाएगा, एक अनुपात बराबर ये हो जाएगा ये ग्यारह, अगर ये भी होता तो तीन अनुपात बराबर होता तो कितना हो जाएगा, तैंतीस, और टोटल जोड़ देंगे तो कितना हो जाएगा, फोर्टी फोर हो जाएगा। तो ऑप्शन क्या हो जाएगा, ये एक अनुपात बराबर होता है तो बी डी ई का मान कितना हो जाएगा, ग्यारह सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। तो ये आप आसानी से इसको कर सकते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एक दुकानदार वस्तुओं का मूल्य इस प्रकार अंकित करता है कि अंकित मूल्य पर 28% की छूट देने पर उसे 12% का लाभ हो। यदि अंकित मूल्य दो सौ चौबीस रुपये तो वस्तु का क्रय मूल्य ज्ञात कीजिए। देखो इसको आप कैसे कर सकते थे, सीपी का रेशियो बटे मार्क प्राइस का रेशियो बराबर होता है, ये होता है हंड्रेड माइनस होता है डिस्काउंट में, ये होता है हंड्रेड प्लस क्या होता है प्रॉफिट। तो यहाँ पे आप इसका मान रख के आंसर कर सकते थे। डिस्काउंट कितना अट्ठाईस का, तो ये बराबर कितना हो जाएगा, बहत्तर हो जाएगा। अट्ठाईस घटाएंगे सौ में से तो बहत्तर हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा, एक सौ बारह हो जाएगा। ये देखिए बारह जो कि ये मार्क प्राइस का है, मार्क प्राइस बारह एक सौ बारह का वैल्यू अनुपात जो दिया हुआ है मान दिया हो दो सौ चौबीस के बराबर है, तो एक अनुपात का वैल्यू कितनी आ जाएगी, दो आ जाएगी। तो दो का अनुपात इसमें अगर कर देंगे तो ये क्या आ जाएगा, क्रय मूल्य आ जाएगा जो कि एक सौ चौवालीस रुपये हो जाएगा, ठीक है। तो ये आप आसानी से इसका आंसर कर सकते थे। अगर बात करते हैं ये कहाँ से आया है, अगर इसको आप ये भी जानना चाहते हैं तो हम आपको बता देते हैं कहाँ से ये फार्मूला आया है रेशियो वाला। देखिए एक मिनट, इसको क्या कर सकते हैं आप, सीपी की वैल्यू दी है देखिए, तो यहाँ पे सीपी का रेशियो दिया हुआ है, तो इसको क्या कर सकते थे, ये हो जाएगा हंड्रेड प्लस में प्रॉफिट है बटे कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा सौ का बराबर एसपी के, ठीक है। और मार्क प्राइस अगर हम देखें तो ये हो जाएगा हंड्रेड प्लस, अब मार्क प्राइस में क्या डिस्काउंट होता है तो ये हंड्रेड बराबर ये कितना हो जाता है, ये एसपी के बराबर हो जाता है। तो यहाँ रेशियो जो है एसपी का क्या है, बराबर है, तो इसका मान हम इसके बराबर अगर हम कर देते हैं, देखिए यहाँ पे अगर हम यहाँ पे लिख देते हैं बराबर हो जाएगा, तो ये हो जाएगा मार्क प्राइस का हंड्रेड प्लस माइनस में डिस्काउंट बटे सौ हो जाएगा। अगर यहाँ से सौ से सौ कट गया तो सीपी बटे एमपी का रेशियो अगर हम निकालें तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा सौ माइनस डिस्काउंट हो जाएगा, ये नीचे आया है तो ये नीचे जाएगा तो ये हो जाएगा सौ प्लस कितना हो जाएगा प्रॉफिट। तो यहाँ से हमने इसको मान निकाला था, ठीक है। तो ये बात आपको समझ में आई होगी। नेक्स्ट, यदि ए प्रथम चतुर्थांश में अवस्थित हो और सिक्स टेन ए बराबर पाँच हो तो यहाँ पे eight sine A minus four cos A cos A plus two sine A की वैल्यू यहाँ पे पूछा है। देखिए तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं टेन ए बराबर क्या लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं पाँच बटे छः, और टेन को क्या सक-, लिख सकते हैं यहाँ पे, टेन को हम लिख सकते हैं साइन ए बटे कॉस ए लिख सकते हैं, बराबर हो जाएगा पाँच बटे छः। तो यहाँ साइन का मान पाँच अनुपात और यहाँ पे क्या है छः, तो यहाँ पे अगर हम रखेंगे तो इसका मान देखिए ये हो जाएगा एट, साइन की वैल्यू अगर रखते हैं तो कितना पाँच रखेंगे, माइनस करेंगे फोर लिखेंगे, और यहाँ कॉस की वैल्यू कितनी है छः दी है तो यहाँ पे मल्टीपल में छः कर देंगे, पूरे बटे हो जाएगा, ये हो जाएगा सिक्स प्लस कितना हो जाएगा पाँच दूनी दस, ठीक है। तो ये हो जाएगा आठ पाँच चालीस माइनस हो जाएगा छः चौको चौबीस और बटे कितना हो जाएगा सोलह, तो चालीस में अगर चौबीस घटाते हैं तो कितना आ जाएगा सोलह, तो सोलह से सोलह क्या हो जाएगा कैंसिल हो जाएगा, तो कितना आ जाएगा एक आ जाएगा, ठीक है, सोलह एक कम सोलह, तो option number fourth is right answer हो जाएगा। यहाँ पे अगर आप ऐसे भी कर सकते थे इस क्वेश्चन को, अगर आप करना होता तो देखिए यहाँ पे अगर पूरे वैल्यूम जैसे eight sine A minus four cos A ले ना, तो यहाँ पे अगर हम कॉस अगर क्या कर लें यहाँ पे कॉमन ले लें तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा आठ आठ टेन ए हो जाएगा, माइनस कितना हो जाएगा फोर हो जाएगा, अपान में अगर कॉस यहाँ फिर माइनस कॉमन ले लेते हैं तो ये हो जाएगा वन प्लस कितना हो जाएगा टू टेन ए। अब यहाँ टेन ए की वैल्यू आपको तो पाँच बटे छः थी, तो टेन ए की जगह पाँच बटे छः रख देते तो यहाँ से भी एक बटे जो कि एक आ जाएगा लास्ट में कट के, तो एक आ जाएगा आंसर, ठीक है। तो यहाँ से भी आप कर सकते थे।
नेक्स्ट है, यदि यक्स बराबर four cos A plus sine five sine A बराबर वाई बराबर दिया है four sine A minus five cos A, तो यहाँ एक्स स्क्वायर और वाई स्क्वायर की वैल्यू ज्ञात कीजिए। देखिए यहाँ पे एल्जेब्रा का क्वेश्चन है, इसको एल्जेब्रा मान सकते हैं क्योंकि यहाँ पे इनको अगर करेंगे आप तो इनका स्क्वायर करेंगे, यदि दोनों तरफ स्क्वायर करेंगे फिर जोड़ेंगे तो मान आ जाएगा इनका, ठीक है। वैसे भी निकाल सकते थे, यदि आप थोड़ा सा दिमाग लगा के इसको हल करें तो यहाँ से भी आप इसका मान निकाल सकते थे। यदि यहाँ पे देखिए कॉस ए साइन है, कॉस ए साइन है, तो यहाँ पे एक वेरिएबल को क्या कर दें, जीरो के बराबर कर दें। अगर हम ए की वैल्यू जो है अगर जीरो या नब्बे ले लें, नाइन्टी ले लेंगे तो कॉस क्या है जी जीरो हो जाएगा, अगर जीरो लेते हैं तो साइन जीरो में हो जाएगा, ठीक है। तो अगर हम जीरो ले लेते हैं देखिए तो क्या हो जाएगा, ये फोर हो जाएगा, एक्स बराबर कितना हो जाएगा, ये फोर हो जाएगा, क्योंकि कॉस ए का मान, कॉस जीरो का मान कितना हो जाएगा, एक हो जाएगा, वहीं पे साइन जीरो हो जाएगा। वाई की वैल्यू अगर देखें तो क्या हो जाएगा, साइन बराबर जीरो हो जाएगा और माइनस में कितना हो जाएगा, माइनस पाँच हो जाएगा। अगर दोनों को स्क्वायर कर देते हैं तो ये x square plus y square अगर कर देते हैं तो चार चौक सोलह और क्या पाँच पचम पच्चीस जोड़ेंगे तो कितना हो जाएगा, फोर्टी वन, जो कि राइट आंसर हो जाएगा, जो कि ऑप्शन नंबर फोर में दिया है, ठीक है। तो इसको फास्ट करने का तरीका यही था, इसको आप ऐसे कर सकते थे, ठीक है। नेक्स्ट, यदि x माइनस वाई बराबर फोर है और x और y बराबर पैंतालीस है तो x cube minus y cube की वैल्यू पूछा है। देखिए यहाँ पे कितना है, x की वैल्यू अगर गुणा में पैंतालीस आ रहे तो पाँच नौ पैंतालीस, तो x की वैल्यू अगर हम नौ रख दें और y की वैल्यू यहाँ पर हम पाँच रख दें तो दोनों को अगर माइनस करते हैं तो कितना आ जाएगा, ये चार आ रहा है और गुणा करते हैं तो पैंतालीस हो रहा है। इसका मतलब ये है कि हमारे इक्वेशन को क्या ये सेटिस्फाई कर रहा है जो हमने मान माना है। तो यहाँ नौ का क्यूब कर देंगे तो नौ नौ इक्यासी सत नौ सात सौ उनतीस, ठीक है, ये सात सौ उनतीस हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा, पाँच पचम पच्चीस पंच एक सौ पच्चीस। अगर यहाँ पे हम माइनस करते हैं तो नौ में से अगर पाँच गया तो कितना बचेगा, चार बचेगा। देखिए चार सिर्फ एक ही ऑप्शन में दिया हुआ है, तो आप यहाँ यूनिट डिजिट का इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों आप अगर क्वेश्चन देख रहे हैं तो पहले ऑप्शन को देख लिया करें। ऑप्शन में अगर सारे वेरिएबल जो कि बराबर नहीं है, यूनिट डिजिट नहीं है, तो आप वहाँ से भी इसका आंसर जल्दी से जल्दी निकाल पाएंगे, पूरा गुणा भाग करने की ज़रूरत नहीं होगी। तो यहाँ पे ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, two is right answer. Next question है, साधारण ब्याज पर किसी वार्षिक ब्याज दर पर प्रतिशत से तिरालीस हजार तिरालीस सौ रुपये की एक धनराशि जो है दो वर्ष में बढ़कर कितनी हो जाती है, फोर सिक्स फोर फोर हो जाती है। तो वही राशि, कौन सी राशि साधारण ब्याज पर पाँच साल के लिए, तो यहाँ रेट देखिए, रेट अगर हम निकाल लेते हैं तो यहाँ से रेट से हम निकाल के इनका मान निकाल सकते हैं।
अगर वहीं पे हम देखते हैं दो साल का ब्याज कितना हो रहा है यहाँ पे, दो साल का अगर देखें तो अगर हम माइनस करते हैं फोर सिक्स फोर फोर में अगर हम जीरो जीरो थ्री माइनस करते हैं तो कितना आ जाएगा, तीन सौ कितना आ जाएगा, चौवालीस आ जाएगा। वहीं बात करते हैं दो से कर देंगे तो दो से भाग करेंगे तो एक साल का ब्याज यहाँ पे निकल जाएगा, सत्रह दूना चौंतीस और दो दूना चार, अर्थात एक सौ बहत्तर रुपये जो कि एक साल का ब्याज हो गया। अब अगर क्या होता है रेट बराबर अगर निकालना होता है तो इन एक साल का ब्याज बटे क्या होता है प्रिंसिपल, तो यहाँ प्रिंसिपल कितना है फोर्टी थ्री, तिरालीस सौ है, तो हंड्रेड का अगर मान यहाँ पे गुणा कर देंगे तो ये जीरो जीरो कट जाएगा, ये जाए चार बार जाएगा, तो रेट कितनी आ गई यहाँ पे, रेट आ गई चार परसेंट, चार परसेंट रेट यहाँ पे आ गई। देखिए चार परसेंट रेट अगर आ गई तो यहाँ से आप देखिए चार परसेंट निकाल लिए तो यहाँ पे क्या होता है प्रिंसिपल अगर हम हंड्रेड परसेंट मानते हैं तो उसका रेट तो ये हो जाएगा चार परसेंट और इंटू कितने साल के, पाँच साल के, तो ये क्या हो जाएगा, इसका क्या हो जाएगा ये बीस, बीस प्रतिशत, तो ये हो जाएगा बीस प्रतिशत। एक सौ बीस प्रतिशत का मान यहाँ पे दिया हुआ है, कितना दिया हुआ दस हज़ार एक सौ चार रुपये, ठीक है। तो एक सौ बीस प्रतिशत की वैल्यू यहाँ पे दी हुई है दस हज़ार एक सौ चार रुपये। तो अगर आप क्या करेंगे हंड्रेड परसेंट की वैल्यू यहाँ पे निकाल लीजिए तो वही क्या हो जाएगा प्रिंसिपल हो जाएगा। तो यहाँ पे क्या करेंगे एक सौ बीस से भाग कर देंगे यहाँ हंड्रेड से, एक जीरो से एक जीरो क्या हो जाएगा कैंसिल हो जाएगा यहाँ पे। अब देखिए बारह बारह अट्ठे छियानवे, बारह नवैया एक सौ आठ, तो नौ बार तो जाएगा नहीं, आठ बार जाएगा, और आठ सिर्फ किसमें है एक ऑप्शन में, तो यहाँ से पूरा हल करने की क्या ज़रूरत है, चौरासी बीस आ जाएगा आंसर, ठीक है। अब बारह नौया एक सौ आठ, तो ये नौ बार जाएगा, सात बार कम ही जा रहा है तो आठ बार जाएगा, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा थर्ड ये राइट आंसर हो जाएगा। तो यहाँ छोटी छोटी बातों को ध्यान देके आप समय बचा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, दी गई तालिका में 2012 से 17 के दौरान विभिन्न मॉडल ए बी सी डी तथा ई का उत्पादित कारों की कुल संख्या दी गई है, ठीक है, ये ग्राफ में दिया गया है। अब कह रहा है 2015 में उत्पादित किस प्रकार की कारों की संख्या उस वर्ष उत्पादित कुल कारों की संख्या का ठीक 20% है। तो देखिए 2015 में देखिए 2015 कहाँ ये है 2015, इसमें देखिए 18, अगर हम देखें कुल कितनी है तो 100 है, अगर इसको निकालते हैं तो 100 परसेंट जो कि 18 ही प्रतिशत आ रहा है, तो 18 प्रतिशत ना कह के 20 प्रतिशत के बराबर कह रहा है। तो नेक्स्ट देखते हैं तो 22 प्रतिशत आ जाएगा यहाँ पे, यहाँ पे 26 परसेंट आ रहा है, यहाँ 14 परसेंट आ रहा है, और ई में देखिए यहाँ पे 20 परसेंट आएगा, क्योंकि 20 बटे कितना हो जाएगा 100 इंटू सौ करेंगे तो 100 100 कैंसिल 20 प्रतिशत आ जाएगा। तो यहाँ पे ई जो ऑप्शन है यहाँ पे 20 प्रतिशत आ रहा है, तो option number two is right answer आ जाएगा, ठीक है। ये बड़ा ग्राफ दिया हो लेकिन सिंपल सा क्वेश्चन है, इसमें थोड़ा सा ध्यान देंगे तो आप निश्चित रूप से इसका आंसर दे पाते।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि x की पावर टू ए बराबर y की पावर टू बी दिया हुआ है और बराबर में दिया हुआ है z की पावर टू सी, ठीक है, अब बराबर कह रहा है ये जीरो के बराबर नहीं होना चाहिए, अर्थात इनका वैल्यू जो आ रही है। ठीक है, तो अगर यहाँ पे देखिए फिर कह रहा है कि एक्स स्क्वायर बराबर वाई जेड होना चाहिए, तो यहाँ पे जो वेरिएबल आप मानेंगे वहाँ पे इनका सबका मान क्या करना पड़ेगा, सेटिस्फाई करना करना चाहिए। तो अगर यहाँ पे देखिए एक्स वाई और कितना है जेड है, ए बी सी, देखिए अलग अलग वेरिएबल छः वेरिएबल हैं, तो इन सब का मान अगर हम एक मान लेते हैं, सबका मान एक, तो देखिए ये सेटिस्फाई हो रही है क्योंकि यहाँ पे एक बराबर हो जाएगा एक के, इसमें मान रखेंगे तो A B B C C A का सबका वैल्यू एक रखेंगे कितना हो जाएगा one plus one plus one बटे वन अर्थात थ्री। तो ये सिंपल सा क्वेश्चन जो कि राइट आंसर ए हो जाएगा। ठीक है, तो ऐसे आप कर सकते हैं। जितना अभी हमने क्वेश्चन देखा सारे क्वेश्चन क्या वैल्यू पुट मेथड से यहाँ पे हो रहे हैं। तो यहाँ पर अगर वैसे हल करने लगे तो आप इसका आंसर नहीं निकाल पाएंगे, बल्कि यहाँ पे वैल्यू पुट करके आप आंसर निकाल सकते थे। छह संख्याओं में प्रथम पांच संख्याओं का योग जो दिया है, यहाँ पे योग दिया हुआ है, छठी संख्या का सात गुना है, तो उन संख्याओं का औसत एक सौ छत्तीस है, तो छठी संख्या का मान ज्ञात कीजिए। देखिए छह संख्या हमने मान लिया A B C D E और क्या मान लिया, एफ मान लिया। अब कह रहा है छठी संख्या का सात गुना, छठी संख्या हमने यक्स मान लिया, तो इनका योग जो कह रहा है, इनका योग कितना है, सात गुना है, तो कितना हो जाएगा, ये सात गुना हो जाएगा छठी संख्या के, ये इसके क्या हो जाएगा, इक्वल हो जाएगा। ठीक है, अब कह रहा है इन संख्याओं का औसत एक सौ छत्तीस दिया हो, तो संख्याएं कितनी हैं, छः हैं। अब इनका योग हो जाएगा ये, योग कितनी हो जाएगी, ये सात है इनका योग, पांच संख्याओं का योग कितना है सात, और एक ये कितना हो जाएगा आठ, तो आठ यक्स बराबर, तो यहाँ यक्स की वैल्यू हमें निकालना है, तो यहाँ यक्स आठ से हम भाग कर देंगे तो कितना हो जाएगा, अगर इसको हम काटते हैं तो ये हो जाएगा, ये दो से काटते तो चार हो जाएगा, ये हो जाएगा तीन। ठीक है, अगर इसको काटते हैं तो कितना हो जाएगा, चार तिहाई बारह और एक जाएगा चार चौक सोलह, तो ये हो जाएगा चार तिहाई बारह, तीन त्रिका नौ एक दस, अर्थात एक सौ दस। एक्स की वैल्यू क्या आ जाएगी, एक सौ सॉरी एक सौ दो, एक सौ दो, ठीक है, एक सौ दो आ जाएगी, जो कि हमारी छठी संख्या है। ठीक है, तो यहाँ से आप ऐसे इसका आंसर दे सकते थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि दो बेलनों के आधार की त्रिज्या का अनुपात तीन अनुपात चौ चार है और उनकी ऊंचाइयों का अनुपात चार अनुपात नौ है तो उनकी आयतनों का अनुपात, देखिए बेलन का आयतन क्या होता है, पाई आर स्क्वायर एच होता है। यहाँ पे अगर अनुपात पूछ रहा है तो पाई आर स्क्वायर या यहाँ से एच टू कर देंगे, यहाँ एच आर टू कर देंगे, यहाँ ये हो जाएगा, तो ये पाई पाई कट जाएगा। आर वन are to का मान यहाँ पे पता है, तो तीन त्रिक का कितना हो जाएगा, ये नौ हो जाएगा, इंटू में कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा चार हो जाएगा, और ये हो जाएगा कितना, चार चौक सोलह हो जाएगा, और कितना हो जाएगा, ये नाइन हो जाएगा। तो नाइन से नाइन कट जाएगा, एक अनुपात चार, अर्थात एक अनुपात फोर जो कि इसका आंसर हो जाएगा। ठीक है, ऑप्शन नंबर सेकंड में दिया हुआ है, तो आप ऐसे इसका आंसर दे सकते थे। ठीक, और दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें और लाइक भी करें वीडियो को। ओके, और ये सीरीज आपको कैसी लग रही कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। कोई रेलगाड़ी एक खंभे को 12 सेकंड में और 172 मीटर लंबे एक पुल को 36 सेकंड में पार कर लेती है, तो रेलगाड़ी की चाल, देखिए स्पीड बराबर क्या होता है, डिस्टेंस अपान टाइम होता है। हैं, अगर कोई ट्रेन है तो ट्रेन एक ही है, चाहे खंभे को पार करे या पुल को पार करे, उसकी स्पीड तो यहाँ पे क्या रहेगी, सेम ही रहेगी। ठीक है, स्पीड क्या रहेगी, सेम रहेगी। तो यहाँ पे हम क्या कर सकते हैं, अगर हम क्या करेंगे, ट्रेन अपनी डिस्टेंस को पार करेगी, अगर खंभे को पार कर रही है तो उसको 12 सेकंड में पार कर रही है, बराबर करेंगे यहाँ पे डी प्लस 170 मीटर, अब बटे कितना 36, क्योंकि यहाँ पे स्पीड जो कि हमने स्पीड के बराबर कर दिया। ठीक है, तो बारह तिहाई कितना हो जाएगा, छत्तीस हो जाएगा, यहाँ उल्ट क्रॉस मल्टीपल हो जाएगा, ये हो जाएगा थ्री डी माइनस हो जाएगा, डी में करेंगे और बट बराबर एक सौ सत्तर हो जाएगा। ठीक है, तो यहाँ डी से डी एक जाएगा तो दो बचेगा, यहाँ दो से भाग करेंगे तो जाएगा दो आठ सोलह, दो पंचे दस, तो ये डी की वैल्यू कितनी आ गई पचासी, जो कि डी बराबर हमने क्या माना, ये ट्रेन की लंबाई है। ठीक है, चाहे एल मानते या डी, तो यहाँ पे कितनी आ गई पचासी आ गई ट्रेन की लंबाई। और बारह से अगर हम भाग करते हैं तो यहाँ मीटर पर सेकंड में था, इसको हम क्या करेंगे किलोमीटर में करेंगे तो अट्ठारह बटे पाँच से गुणा करेंगे। अगर इसको हम गुणा करते हैं तो देखिए सत्रह पचे पचासी हो जाएगा, यहाँ से सत्रह आ जाएगा, यहाँ से अगर हम काटते हैं छः दूनी बारह हो जाएगा, छः त्रिक अठारह हो जाएगा, सत्रह त्रिक इक्यावन बटे दो करेंगे तो कितना हो जाएगा टू पॉइंट पच्चीस दशमलव पाँच किलोमीटर प्रति घंटा, जो कि ऑप्शन नंबर ए में दिया है। तो आप इसको सिंपल सा क्वेश्चन था, इसको आसानी से कर सकते थे। सीजीएल में बहुत ही सिंपल सा क्वेश्चन पूछे गए, जिससे मैंने दो पार्ट अभी अपलोड किया है, तो उसमें भी मैंने देखा है कि जो क्वेश्चन पूछे गए थे बहुत ही नॉर्मल पूछे गए हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, ए बी सी अलग अलग एक कार्य को करते हैं और जो कि पच्चीस, सॉरी चौबीस, बारह और तेरह दिन, पंद्रह दिनों में करते हैं। देखिए एक ये है, ये बी है और ये सी है। ये करते हैं चौबीस दिन में काम को और बी करते हैं पंद्रह दिन में और यहीं पे सी करते हैं कितने दिन में, बारह दिनों में। टोटल काम अगर हम देख लें तो कितना हो जाएगा, एक सौ बीस हो जाएगा। ठीक है, अगर करते हैं तो ये पाँच चौक बीस, तो ये कितने बार जाएगा, पाँच, ये हो जाएगा कितना है पंद्रह, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस हो जाएगा। ये कितना हो जाएगा दस दिन में। तो एक दिन में पाँच काम करते हैं ये, बी आठ दिन करेंगे, सी कितना करेंगे, दस काम करेंगे। अब नेक्स्ट कह रहा है बी और सी ने कार्य प्रारंभ किया और तीन दिनों के बाद उन्होंने काम छोड़ दिया। देखिए ये बी हैं और सी, तो दस आठ अठारह, अठारह काम जो कर रहे हैं एक दिन में, और तो कितने दिन किया, तीन दिन, अठारह का अठारह छत्तीस अठतीस का चौवन, ये क्या है चौवन काम इन्होंने कर दिया। ठीक है, अब जो काम बचा है वो कौन करेगा, वो कौन करेगा, ए करेगा। तो इसमें से अगर हम माइनस करते हैं तो कितना आ जाएगा, सिक्स आ जाएगा। यहाँ से कितना करेंगे, सिक्स आ जाएगा। ठीक है, अब ये पाँच की औसत से करेंगे तो कितना, बारह तेरह पचे पैंसठ, तो तेरह ऑप्शन सिर्फ एक में दिया हुआ है और ये हो जाएगा तेरह सही एक बटे पाँच दिनों में काम पूरा कर लेंगे। ठीक है, तो आप आसानी से इसका आंसर दे सकते थे। नेक्स्ट, दी गई तालिका में वर्ष 2012 और 17 के दौरान विभिन्न model A B C D E उत्पादित कारों की कुल, देखिए यहाँ पे डाटा से बहुत क्वेश्चन पूछे गए हैं। ठीक है, तो डाटा से अगर आप थोड़ा सा ध्यान देंगे तो इन सब का आंसर आप आसानी से कर सकते हैं। देखिए कह रहा है 2016 के संदर्भ में 2017 के किस तरह की कार के उत्पादन प्रतिशतता में सर्वाधिक कमी दर्ज की गई है। देखिए 2016 और 17 के बारे में बात किया है। 2016 के संदर्भ में 2017 में किसकी कारों की क्षमता जो प्रतिशतता कम आई है, तो ए बी सी डी जो है कि कारों की कुल ग्रुप हैं उसमें से देख लीजिए। अगर हम बात करते हैं 16 में 36 कारें बनी हैं तो बारह में, सत्रह में कितनी बनी है, बारह। वहीं इसमें बी में कितनी, बारह बनी है, इसमें अड़तालीस बनी है, यहाँ चौवालीस बनी है, यहाँ चालीस बनी है। तो देखिए सबसे कम सोलह की तुलना में कितनी बनी है, सत्रह में, सत्रह में बारह कारें बनी है जो कि ए में बनी है। तो यहाँ सिर्फ ए इज राइट आंसर हो जाएगा और कुछ करना ही नहीं है यहाँ पे। ठीक है, प्रतिशतता की बात करेंगे तो छत्तीस यहाँ पे बनी है और एक सौ, देखिए छत्तीस के अनुपात में एक सौ अस्सी के अनुपात में अगर निकालेंगे तो ठीक है, और यहाँ क्या करेंगे बारह के अनुपात में निकालेंगे और एक सौ पचास के, तो यहाँ पे अनुपात जो इसके अनुपात से देखने में ही लग रहा है कि यहाँ पे कम आएगा। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, second is right answer. Next question, त्रिभुज एबीसी में एम एन समांतर है बीसी के। देखिए यहाँ पे चित्र दिया हुआ है, देखिए ये ए है, ये बी है, ये सी है, ये एम है, ये एन है, ठीक है। यहाँ पे ये समांतर है इसके। अब अभी हमने बात किया था ये अनुपात कितना होता है, ये तीन अनुपात के बराबर होता है, और ये बार अगर समांतर है तो एक अनुपात के बराबर होगा, ठीक है। तो यहाँ पे दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है, यहाँ पे दिया हुआ है कि ए, ये जो ए वैल्यू है ये दिया है चार और ये कितना है पाँच, ठीक है। तो यहाँ सिमिलरिटी का यू उपयोग करके आप आसानी से इसका आंसर निकाल सकते हैं। देखिए इसका क्षेत्रफल जो है स्क्वायर के बराबर में होता है, तो देखिए इसका हो जाएगा ए बी, ये क्या है, ए यहाँ पे एन दिया हुआ ना, तो ए हो जाता है ए एन का स्क्वायर अब बराबर हो जाएगा त्रिभुज ए एम एन का क्षेत्रफल, ठीक है, ए एम एन के बराबर हो जाएगा। वहीं पे क्या करेंगे, पूरा हो जाता है पूरा, ये तो ए सी का स्क्वायर हो जाएगा अब बराबर पूरे क्षेत्रफल, तो ए क्षेत्रफल ए बी सी के क्षेत्रफल के बराबर होता है, ठीक है। यहाँ पे सिमिलरिटी का उपयोग करके आप आसानी से इसका आंसर निकाल सकते थे। देखिए कितना दिया हुआ, चार चौक ये सोलह हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा नौ, नौ नौ इक्यासी हो जाएगा। अब यहाँ पे इस B M B C, M यानी बी सी का क्षेत्रफल यहाँ पे दिया हुआ है, तो अगर इसका अनुपात जो हुआ है इसको माइनस करेंगे तो इक्यासी में अगर हम सोलह माइनस करते हैं तो कितना आ जाएगा, यह हो जाएगा ग्यारह में से छः गए तो पाँच आ जाएगा, यहाँ बचेगा सात, सात में से अगर हम एक माइनस करें कितना आ जाएगा पैंसठ, तो पैंसठ का अनुपात जो है एक सौ तीस के बराबर है, ठीक है। इसका अनुपात, ये अनुपात जो कि एक सौ तीस के बराबर है, तो इसका एक अनुपात के ना दो के अनुपात के बराबर है, ठीक है। तो अब किसका अनुपात पूछा है, इसमें पूछा है ए एम एन, अर्थात ये वाला क्षेत्रफल पूछा हुआ है, ठीक है। तो ये दो है तो ये कितना मान है, सोलह अनुपात है, तो सोलह में दो का गुणा करेंगे तो कितना हो जाएगा बत्तीस, जो कि राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। ऐसे आप इसका आंसर निकाल सकते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक वृत्ताकार उद्यान, उद्यान, उद्यानन की त्रिज्या दिया हुआ है। एक वृत्ताकार, देखिए एक वृत्ताकार क्या है, एक वृत्ताकार उद्यान है और इसकी त्रिज्या जो दी हुई है, इसकी त्रिज्या दिया हुआ है कितना, बयालीस सेंटीमीटर। तो आठ चक्कर लगाने में तय की गई कुल दूरी, तो ये हो जाएगा एट कर देंगे, इसमें हम कर देंगे टू और पाई आर स्क्वायर, क्योंकि एक चक्कर में टू पाई आर जाएगा।
टू पाई आर जाएगा ना, एक चक्कर में टू पाई आर जाएगा तो आठ चक्कर में कितना हो जाएगा, तो इसको कर लेंगे तो ये हो जाएगा eight, eight into two into बाईस बटे सात इंटू क्या करेंगे बयालीस, ठीक है। तो सात छंग बयालीस करेंगे, यहाँ पे देखिए ये हो जाएगा एट और कितना हो जाएगा चार हो जाएगा और इतना हो जाएगा, सॉरी बाईस दूना चौवालीस हो जाएगा, ये इंटू कितना हो जाएगा छः, आठ छंग अड़तालीस, ये हो जाएगा आठ चौक बत्तीस। तो देखिए यहाँ पे ऑप्शन में दो दिया हुआ है बत्तीस, ठीक है। और अगर यहाँ पे देखिए पूरा गुणा करेंगे तो आप इसका जो कि राइट आंसर ये हो जाएगा, यहाँ पे एट का और कितना है चौवालीस का और गुणित छः का गुणा करेंगे तो आपको आसानी से इसका आंसर मिल जाएगा, ठीक है। नेक्स्ट, एक विद्यालय में विद्यार्थियों की कुल संख्या चार सौ छः सौ चालीस है, उनमें से एक लड़कों की संख्या का लड़कियों की संख्या में अनुपात जो दिया है, देखिए बॉयज अनुपात जो दिया हुआ गर्ल का अनुपात दिया हुआ है पाँच अनुपात कितना तीन का, ठीक है। यदि विद्यालय में बीस लड़कियों का नामांकन किया जाता है और ठीक है और लड़कियां बढ़ जाती हैं तो विद्यालय विद्यालय और कितने बच्चों का नामांकन होना चाहिए बच्चों का, ताकि लड़कों की और लड़कियों का अनुपात चौदह अनुपात न हो जाए। देखिए आठ अनुपात की वैल्यू यहाँ पे दिया हुआ है चौंसठ सौ छः सौ चालीस, तो एक अनुपात की वैल्यू क्या हो जाएगी अस्सी हो जाएगी। तो लड़कियों की संख्या कितनी हो जाएगी आठ तिरिक चौबीस, अर्थात दो सौ चालीस लड़कियाँ हैं और लड़के कितने हो जाएंगे आठ पंच चालीस, चार सौ लड़के हो जाएंगे, ठीक है। अब यहाँ पे कह रहा है, अब यहाँ पे क्या कह रहा है कि यदि तीस लड़कियाँ और नामांकन कराया जाता है तो ये तीस अगर और बढ़ाती हैं तो कितना हो जाएगा दो सौ सत्तर। तो लड़कियों का अनुपात कितना चौदह और नौ का अनुपात, तो यहाँ नौ अनुपात की वैल्यू दी हुई है दो सौ सत्तर, तो एक अनुपात की वैल्यू कितनी हो जाएगी ये हो जाएगी नौ त्रिक सत्ताईस अर्थात तीस। तो एक अनुपात की वैल्यू तीस, तो यहाँ पे अगर हम चौदह का करेंगे तो चौदह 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 अट्ठाईस चौदह त्रिक बयालीस अर्थात चार सौ बीस लड़के होने चाहिए। तो कितने लड़के यहाँ पे बढ़ गए, तो ये चार सौ पहले थे अब चार सौ बीस अर्थात बीस लड़के बाद में आ गए, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा ये थर्ड is right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है यदि टेन ए प्लस बी बराबर पैंतालीस है तो टू इसमें दिया हुआ one plus tan A one plus tan B. देखिए यहाँ पे अगर ए बराबर जीरो रख दें या बी बराबर जीरो रख दें, केवल एक का मान जीरो रखने पे अगर आ रहा है इसका मान तो आप आसानी से इसको मान रख सकते हैं। देखिए अगर ए बराबर जीरो रखेंगे तो बी बराबर कितना आ जाएगा, बी बराबर आ जाएगा पैंतालीस, ठीक है।
तो यहाँ पे देखिए इसका मान कैसे हो जाएगा, हल करेंगे तो ये हो जाएगा टू वन प्लस कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा पैंतालीस रखेंगे तो ये कितना हो जाएगा, ये वन हो जाएगा। ठीक है, उसको बराबर करेंगे तो बी का मान जीरो रखेंगे तो बी का मान आ जाएगा, तो यहाँ टू इंटू कितना हो जाएगा टू बराबर कितना हो जाएगा फोर, तो ये राइट आंसर हो जाएगा फोर। ये बात आपको समझ में आई होगी। यदि यहाँ पर b बराबर रख देते, b बराबर जीरो, तो a बराबर कितना हो जाता पैंतालीस, पैंतालीस अंश, तो ये तो यहाँ पे रख देते आराम से। ठीक, तो ऐसे आप इसका आंसर निकाल सकते थे। नेक्स्ट, यदि किसी आयत की लंबाई 40% तक बढ़ा दी जाती है और चौड़ाई 20% घटा दी जाती है तो आयत का क्षेत्रफल, इसको आप फार्मूले से कर सकते हो या तो ऐसे कर सकते हो, अनुपात से भी कर सकते हो। अगर फार्मूले से करोगे तो यक्स माइनस बीस, ये एक्स की जगह बीस की जगह तो ये माइनस हो जाएगा, चालीस इंटू करेंगे बीस बटे कितना हंड्रेड कर देंगे तो ये कट जाएगा जीरो जीरो, चार दूनी आठ हो जाएगा, ये हो जाएगा बीस माइनस कितना हो जाएगा आठ, तो बारह प्रतिशत की यहाँ पे क्या हो जाएगी, बारह प्रतिशत क्या हो जाएगा, बढ़ जाएगा। तो ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा, सेकेंड is right answer हो जाएगा। नेक्स्ट है, दी गई तालिका में देखिए यहाँ पे फिर डाटा से क्वेश्चन दे दिया गया है। तालिका में 2017 में ए बी सी डी जो उत्पादित दी गई है तो इसमें क्या करा है, 2012 की तुलना में 2016 में कारों के उत्पादन कितने प्रतिशत की वृद्धि हुई है। देखिए 2012 की तुलना में कह रहा है 2016 में, तो देखिए 2012 की बात करें तो क्या कितना कुल उत्पादन हुआ है, 120 हुआ है। अगर 2016 की बात करें तो कितना हुआ, एक सौ साठ, सॉरी एक सौ अस्सी हुआ है। तो कितने की वृद्धि हुई है, यहाँ पे 60 की वृद्धि हुई है। कितने में, 120 में इंटू हंड्रेड करेंगे तो ये प्रतिशत आ जाएगा 60 दूना 120, ये दो से काटेंगे तो 50% की यहाँ पे क्या हो जाएगी वृद्धि। तो option number fourth is right answer हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि संख्या दिया हुआ है ये हो जाएगा सौ पाँच इंटू एक्स और फोर और आठ से पूरी तरह विभाजित। देखिए पहले भी क्वेश्चन जो हमने बात किया था पहले वीडियो में उसमें आठ से पूछा था, सेकंड वाले वीडियो में ग्यारह से पूछा था, अब इसमें आठ से फिर से पूछा है। तो डिविजिबिलिटी का रूल यदि आठ को पता है तो आप आसानी से कर सकते हैं। देखिए डिविजिबिलिटी आठ का रूल क्या होता है, इसमें तीन संख्याओं को लेना पड़ता है। तो यहाँ पे कम से कम बात की गई, सबसे छोटा अंक पूछा है। तो यहाँ पे देखिए अगर छोटी संख्या क्या है इसमें से, सबसे छोटी संख्या इसमें जीरो है, तो पहले हम जीरो यहाँ पे पुट करेंगे। अगर हम जीरो करते हैं एट से डिवाइड हो जाता है तो मान लेंगे वही संख्या होगी यहाँ पे। अगर हमने यहाँ पाँच रखा, जीरो रखा और कितना रखा, फोर रखा, तो आठ से भाग किया तो कितना हो जाएगा, आठ छंग अड़तालीस ठीक है, दो जाएगा ये तो चौबीस हो जाएगा, आठ त्रिक चौबीस, अर्थात ये क्या है, जीरो ही राइट आंसर हो जाएगी। ठीक है, नेक्स्ट, यदि ए बी सी एक वृत्त पर तीन बिंदु इस प्रकार हैं, देखिए एक कोई वृत्त है, यहाँ पे एक वृत्त दिया हुआ है A B C D, A B जीवा और ए सी वृत्त के केंद्र ओ पर क्रमशः, देखिए एक यहाँ पे सॉरी एक ए बी है जीवा, एक ये जीवा है, ठीक है, ये केंद्र है, ये यहाँ पे कोण बना रही हैं, ठीक है। अगर हम मान लें इसको क्या मान लें, इसको ए मान लें, इसको मान लें हम, इसको बी मान लेते हैं, इसको ए मान लेते हैं और इसको सी मान लेते हैं। तो ए बी जो है, ए बी कितने का कोण बना रही है, एक सौ दस का बना रही है, ये कितना बना रहा है, एक सौ तीस का बना रहा है। टोटल अगर हम इसको ऐड कर लेते हैं तो कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा दो सौ चालीस, क्योंकि वृत्त के केंद्र पर कितने का कोण बनता है, तीन सौ साठ का। तो इसमें से हम क्या करेंगे, तीन सौ साठ का माइनस करेंगे तो कितना हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, यहाँ पे दो हो जाएगा और यहाँ पे कितना हो जाएगा, एक सौ बीस। तो केंद्र पर कितना बन रहा है, यहाँ पे, यहाँ पे जो बन रहा है एक सौ बीस बन रहा है। तो आप जानते हैं कि परिधि पर जो कोण बनता है वो केंद्र पर बने हुए कोण का आधा होता है, अर्थात केंद्र पर जो कोण बनेगा वो दूना रहेगा परिधि पर बने हुए कोण का। तो अगर ये एक सौ बीस है तो बाहर कितना बनेगा, ये साठ अंश, तो ये कितना हो जाएगा, जो कि इसकी वैल्यू पूछी थी साठ अंश हो जाएगा। तो ये राइट आंसर हो जाएगा। तो दोस्तों ये इतने क्वेश्चन थे, आपको ये वीडियो कैसा लग रहा है कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा, और जो गलती अगर कोई होती है तो उसमें आप ये बताइएगा, और इसकी पीडीएफ आप जो है कि कमेंट डिस्क्रिप्शन बॉक्स से डाउनलोड कर लीजिएगा। वीडियो को यहीं समाप्त करते हैं, नमस्कार।